बिएसेफ के आई जी आसिफ जुलाल IPS से दलजीत अजनुहा की और से आज STF बाइपास में हुई पुलिस आउट परेट को लेकर की गई विश्वेश बाद चीचे सबसार पर कमांडेड SS मड उपस्तित थे आप देख रहे हैं डीडी समाचार और मैं दलजीत अजनुहा दोस्तों आज हम पहुंचे हैं STF बाइपासिंग आउट हुए जिसमें मुक्यातिति के रूम में आज सिपी जलाल इंस्पेक्टर जरनल पंजा जड़े बीएसेफ के हैं वो पांचे हैं हम उसे बात करेंगी इस पासिंग आउट के बारे में किते जहां पर रिक्षत बाज पास ओड़ा कौन सा कितने लोग हैं और आगे बहुंचे में अगर कोई नौजवान आना चाहते हैं उनके लिए क्या प्रावत आना है सर आपका अब स्वागत है जी डीडी समचार पर थैंक्यू यहां पर आज 88 नए महिला कॉंस्टेबल रिक्रूट जो बीस फ को जिन्होंने जॉइन किया उनका 44 मंद 44 वीक्स के ट्रेनिंग के बाद आज इनका पासिंग ओट हुआ है और यहां फंक्शन और्गनाइस किया गया और एक बहुत ही भाव है जो हैसे इन्होंने पी अपी हुआ आज एस्ट बहुत एनरजेटीक हो करके पूरे जोगे साहत बहुत अच्छे कॉडिनेशन के साथ इन्होंने परेड पर फॉर्म किया और एक अच्छा फंक्शन क्लिछाल फंक्शन भी ने पर्फॉर्म किया सर्व जो बहुत सी बीरुजगरी है बहुत से लूग बीस में अना च चाहते हैं एक opportunity चाहते हैं एक adventure चाहते हैं रिस्क चाहते हैं एक अच्छी नौकरी चाहते हैं बढ़ी ऑगिनाजेशन चाहते है अलग अलग जगह घुमने का opportunity चाहते हैं तो इस organization में सारी चीज़ें हैं और आप आप अगर जो पर जोईन करते हैं तो आप कश्मीर में काम करने का मोखा मिलेगा आपको राहस्थान में गुजरात में मनिपूर में तिरपुरा में हर जगा देश के हर एक कोना में आपको काम करने का मौका मिलेगा और एक बहुत अच्छा organization है आपका बेतर ढंक से ध्यान रखता है आपको ग्रूम करता है आपको कोई लायक मनाता है बढ़िया ट्रेनिंग देता है एक बढ़िया महाल रहता है organization में और आपको एक बढ़िया smart दिखने का वर्दी पहनने का और बंदूग चलाने का और देश के हफाज़त करने का बॉर्डर पर काम करने का दिन में काम करने का राप में काम करने का जिस तरह का आप आडवेंचरस चीज़े फिल्मों में देखते हैं और सिरिल में देखते हैं उस तरह का काम यहां पर देश की सिवा करने का मौका मिलता है सार जो आज बैच पास उटूआ है इसमें किते राजियों के बच्चे थे जो नब रक्षित देलों इसमें जो ऐसे लगबग पूरे इंडिया से सौथ इंडिया तमिल नाडों से लेकर के पंजाब पिहार आसाम उत्तरपरदेश सभी राजियों से रायस्थान सभी राजियो नंदेश्ट लग होता है और इनका कई चीज़े जो से डिफरेंट होती है महीला जैसे बाकी दिफरेंट होता है उसी तरह से इनका स्रेंड दूस्रा होता है आई और जो ऐसे अभी जैसे इनोंने जो मेहिला परहरी जोएन किया जिनका पासिंग आट परेड हुआ है कई पोस्ट ग्रेजवेट हैं और बहुत तैलेंटेड हैं अच्छे बोलने में अच्छा परफॉर्मेंस करने में इनकी ट्रेइनिंग जो इनोंने विपन ट्रेइनिं में किसी भी तरह से कम नहीं है बहुत बहुत दन्यावाद सब दोस्तों यह थे आई जी आसिप जिलाल जी जिन्हों ने बारे में बहुत बढ़िया लंग से बताया और इनों ने बताया पिक अगर नौजवान ब्यास हमें जॉइन करना चाहते हैं तो वह किस लंग से यहां प तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे हश्यार पसे डिडी समचार के लिए दलजीत अजनुहा